असलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर लियसगर है और आज की इस विडियो में हम सेकिंडियर बायोजी चेप्टर नमबर 9 बायो टेकनलोजी के एक साइंटिफिक वीजन को डिसकस करने जा रहे हैं वो साइंटिफिक वीजन है how is SCID different from AIDS SCID severe combined immunodeficiency disease जो है वो AIDS के मुकाबले में acquired immunodeficiency syndrome के मुकाबले में किस तरी के से मुक्तलिफ है आज की इस वीडियो में हम वो डिसकस करने जाएंगे इस सेंटिफिक वीजन को तेस लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे एक बार फिर request करेंगे कि अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया जो कि sin board teaching के नाम से है तो kindly आज ही आप हमारे इस चैनल को subscribe करें और साथी साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी upload करदा तमाम important वीडियो की notification भी आपको receive हो सके तो आई हम start करते हैं How is SCID different from AIDS SCID disease जो करें चैनल 9 बायो टेकनलोजी के topic में बढ़ते हैं ये AIDS की बीमारी से किस तरीके से मुक्तलिफ है ये बाकाइदा scientific reason पास पर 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 पूछा गया है तो आई हम इसको discuss करते हैं सबसे पहले आपने heading लगाई SCID different from AIDS heading लगाई reason SCID is different from AIDS due to falling reason किस वज़ुहात पर SCID जो है वो AIDS के मुक्तलिफ है सबसे पहले SCID is a genetic disorder whereas AIDS is a syndrome SCID जो है वो क्या है एक genetic disorder है जिसमें genetically तोर पर जो है वो gene में कोई abnormality होती है जबके AIDS जो है वो acquired disease है जो के virus की वज़ा से होने वाली क्या है एक ये बिमारी है और SCID जो है वो एक disease है जबके AIDS जो है वो क्या है एक syndrome है syndrome जो कहते है group of diseases having the single common origin syndrome बिमारीों का एक मजबूँ है जबके disease जो है वो क्या है एक खुद बिमारी तो SCID एक disease है जबके AIDS जो है वो एक पुरा syndrome होता लेकि दोनों के अंदर जो common चीज़ वो क्या है immune system कमज़ूर हो जाता इसलिए दोनों का comparison जो है वो आपके course में पूछा गिया है तो दूसरा आपके पाफ जो difference है वो क्या है SCID SCID is caused by genetic defect whereas AIDS is caused by HIV SCID जो है यह genetic defect है gene में problem है जबके AIDS जो है वो एक virus की वज़ा से होता है HIV Human Immune Deficiency Virus की वज़ा से यह होता है जबके इसमें कोई virus का रॉल नहीं था SCID में In SCID individuals are born without T cell and B cell So the immune system is very poor Whereas in AIDS HIV attack on T4 cell So the body immune system break down हमने का SCID में क्या है individuals are born without T cell and B cell इसमें जो है वो T cell और B cell की जो formation होती वो सही तरीके से नहीं होती So the immune system is very poor Immune system जो है कुवत मदाफिय जो होती वो कमसुर होती Whereas in AIDS HIV attack on T4 cell So the body immune system break down जिसमें क्या होता है इसमें जो वो formation तो सही तरीके से होती है लेकिन वाइरस उसको पर क्या करता है अटेक करता है जिसकी वज़ा से body की immune system जो है वो क्या हो जाएगी कमजोर हो जाएगी फिर सी तरीके से SCID is not transmitted Whereas AIDS transmitted from one person to another SCID जो हो genetic disease है वो एक इंसान से दूसरे इंसान में नहीं भेलती जबके AIDS जो है वो एक इंसान से दूसरे इंसान में क्या हो जाती है भेल जाती है sexual contact के ज़री SCID is treated by bone marrow transplant Whereas in AIDS it is treated by anti-retroviral therapy हमने का SCID की जो treatment होती वो क्या है bone marrow transplant करना होता है जिसमें stem cell जो होते हैं जो abnormal होते हैं वो कुछ stem cell वहाँ implant करना होता है Whereas in AIDS it is treated by anti-retroviral therapy जबके AIDS के अंदर क्या होता है AIDS के अंदर जो है वो anti-retroviral drug के जर्यों उस बीमारी को control किया जाता है conclusion के हमने बात की यह सारी reason हमने पेश के due to the above reason SCID is different from AIDS इन सारी वजुहाद की बिना पर SCID की जो disease है वो AIDS के मकाबले में क्या है मुक्तलिफ है अमीद करते हैं आज की इस वीडियो साब को बहुत ज़दा फाइदा हुआ होगा Thank you very much Allah अपिस